रसोई घर में पांच जहर, पांचों जहर को बाहर निकालो आप, केवल डियाबिटीस नहीं, आपके जीवन के सारे रोग खतम हो जाएंगे, रसोई घर को जो बिगाड़ा है इन लोगों ने, पांच जहर रसोई घर में परवेश करा करके बिगाड़ा है, उसमें से उजला आटा, यानि गेहूं का आटा, मैदा, एक जहर, उजला नमक, blessing ध्याइदी नमक, ये दूसरा जहर है, तो गेहूं छोडा, तो कहां जाना है, बाजरी, जवारी, मकई, मडवा के पास जाना है, जव के पास जाना है, उजला नमक अगर छोड़ना है, सेंध हा नमक पर जाना है, काला नमक पर जाना है, आपके यहां के सांभर जील के नमक पर जाना है, यह शुद्ध नमक है, तो दूसरा जहर हुआ, तीसरा जो जहर इन्होंने डाला है, चीनी, चीनी का पिंड छोड़ो, चीनी बंद कर दो, चीनी के जगह, जितने इच्छा है उतना गुड़ भुरा खाओ, खांड खाओ ये डाइबिटीज की अच्छी दवा है गुड डाइबिटीज की अच्छी दवाओं में से एक है हमारे यह जितने डाइबिटीज के मरीजों की चिकितसा होती है सब को लिख के देता हूँ प्रिस्क्रिप्शन पैट पर प्रती दिन गुड खाओ रस्गुल्ला खाने का मन है जरूर खाओ गुड वाला खाओ जिलेवी खाने का मन है जरूर खाओ गुड वाली जिलेवी खाओ बालुशाई खाने का मन है गुड वाली खालो जितना मीठा खाने का मन है खाओ गुड वाली खालो तो तीसरा जो जहर है वो आपका चीनी है और जो चौथा जहर है वो है रिफाइन इस रिफाइन को बाहर निकालो ये तेल नहीं है अर्थरैटिक्स भी सबसे ज़्यादा राजस्थान के लोगों को है अर्थरैटिक्स घुटने का दर्द, कमर का दर्द माताओं को तो ह scheint, सत्परतिस्त राजिस्थानी माताओं को है ये कारण आपने इस शरीर को तेल और घी तो दिया ने तेल के नाम पर refine दिया और घी के नाम पर butter áil दिया कहते हो घी खाते हैं, लेकिन वास्तों में वो butter áil है, घी नहीं है आप कहते हो तेल खाते हैं तेल नहीं खाते हैं रिफाइन खाते हो आप रिफाइन अलग है और तेल अलग है दोनों एक नहीं हो सकता तो इस रिफाइन को बाहर निकालो और तेल को लेकर के आजाओ तेल सरसो का हो सकता है तिल का हो सकता है आपके हाँ अच्छा राई, सरसो, तिल ये तीन चीज़ें तो मैं जानता हूँ मुंगफली का भी बड़या हो सकता है ये सारी चीज़े हैं दो विरुद्ध चीज़े हैं एक सुर्य मुखी और शोयाबे इनके चक्कर में मत पढ़ना ये दोनों खतरनाक है तो इस तरह से रसोई घर से अगर कुछ चीज़ों को आप बाहर निकाल दो दो मोडर्न चीज़े हैं एक प्रिशर कूकर जो आपके रसोई घर का प्रेत है प्रेत को बाहर निकालो पकती नहीं है नाच फटती है नाच दाल फटता है उसमें पकता नहीं है नीचे से ताप और उपर से प्रेशर तूर का दाल फट जाता है पकता नहीं है पकेगा तो मिट्टी की हांडी में धीरे धीरे सने सने धीमी आच पर ही पकेगा तूर का पौधा जितने दीन तक मिट्टी में खड़ा रहता है उसी हिसाब से समय लेगा हांडी में पकने के लिए जल्दी कैसे पका लोगे आप? नहीं पका सकते वो मिट्टी में 10 महिने तक खड़ा रहा है तो 10 मिनिट तो लेगा ना चुले पर पकने में आप फटा फट दो मिनिट में पका लोगे पकता नहीं फट जाता है अनाज को फटा हुआ अनाज खाओगे तो गड़बड़तो होगी ही पका हुआ अनाज खाओ प्रेशर कुकर में कोई भी अनाज नहीं पकता केवल फटता है तो इस प्रेत को बाहर निकाल दो और दूसरा प्रेत तो कम है जो है फ्रिज इसको बाहर निकाल दो शरीर को अगनी चाहिए फ्रिज की सारी वस्तुएं शरीर के अगनी को खराब कर देने वाली है शरीर में अगनी नहीं होगा तो पचेगा ही नहीं और पचेगा नहीं तो शड़ेगा और शड़ेगा तो वायू निकलेगा और वायू निकलेगा तो पता है वायू क्या क्या करता है पूरे शरीर में उपद्रव करता है पैरलेसिस इसी में से आया हुआ है हाड अटेक इसी में से आया हुआ है ब्रेन हैमरेज इसी में से आया ह तो ये दो प्रेत को निकाल दो और ये वश्टूओं को अगर आप निकाल दो रसोई घर से बाहर तो बचा हुआ 25% डियाबिटी जो वहीं खतम हो जाता है